नमस्कार, मैं श्वेता आपका the Khabardar news top ten में स्वागत करती हूं। तो चलिए रुक करते हैं आज की प्रमुख खबरों पर।
Madhya Pradesh की राजधानी Bhopal से लगभग 30 किलोमीटर दूर Samardha के घने जंगल में संचालित हो रहे मिशनरी स्कूल में कई अनियमितताएं सामने आई हैं। घर से निकलने से पहले चेक कर लें टाइमिंग। Bhopal इंदौर एक्सप्रेस सहित 16 जनवरी तक सात ट्रेनें निरस्त। सर्दी के कारण ट्रेन पहले ही लेट है। वहीं पश्चिम मध्य रेल Bhopal मंडल में संत हिरदाराम नगर निशातपुरा के मध्य तीसरी रेल लाइन का कार्य चल रहा है। श्रद्धालु से भरी बस रामेश्वरम में दुर्घटनाग्रस्त, Madhya Pradesh के दो यात्रियों की मौत, 19 घायल, सीएम ने जताया दुख। Madhya Pradesh के श्रद्धालुओं को लेकर रामेश्वरम यानी कि तमिलनाडु में गई एक बस शनिवार रात हादसे का शिकार हो गई। सीएम बोले, रामलला का आमंत्रण ठुकराने वाले दोबारा विचार करें। उज्जैन में कहा, नहीं तो जो आंधी उठेगी उसमें अता पता नहीं चलेगा, ये मेरी गारंटी। पीएम में कंगाल निकाय, दो ठेकेदारों का सुसाइड, ग्वालियर महापौर ने गाड़ी लौटाई, जबलपुर निगमायुक्त ने कहा आर्थिक हालत खस्ता। Bhopal, इंदौर, उज्जैन में तेज धूप, एमपी में ग्वालियर, दतिया, रीवा की रातें ठंडी, अगले दो दिन मध्यम से घना कोहरा। Madhya Pradesh में रविवार सुबह ग्वालियर, दतिया में घना कोहरा, विजिबिलिटी 50 मीटर से कम रही। Bhopal, इंदौर, उज्जैन में तेज धूप है। एमपी में 22 जनवरी को रहेगी छुट्टी। अयोध्या में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा पर भजन मंडलियों की प्रतियोगिता कराएगी सरकार। अयोध्या में 22 जनवरी को रामलला की मूर्ति की प्राण प्रतिष्ठा पर Madhya Pradesh में भी उत्सव जैसा माहौल रहेगा। राहगीरी आनंदोत्सव में थिरके सीएम डॉक्टर मोहन यादव। उज्जैन में राहगीरों को बांटे तिल के लड्डू, फॉरेनर्स ने लगाया जय श्री राम का उद्घोष। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव लगातार दूसरे रविवार को उज्जैन में हैं। आज उन्होंने अपने दिन की शुरुआत कोठी रोड पर राहगीरी आनंदोत्सव में शामिल होकर की। इंदौर में आज Bharat Afghanistan T twenty match, Holkar stadium में पहली बार दोनों टीमें आमने सामने। रोहित तोड़ सकते हैं कोहली का रिकॉर्ड। भारत और अफगानिस्तान के बीच तीन मैचों की टी ट्वेंटी सीरीज का दूसरा मुकाबला आज इंदौर में खेला जाएगा। Madhya Pradesh की पूर्व मुख्यमंत्री उमा भारती ने रविवार को Bhopal में अपने आवास पर अयोध्या श्री राम जन्मभूमि आंदोलन के संस्मरण सुनाए। इस दौरान उन्होंने कहा कि मैं 1977 से 1980 तक विदेश चली गई थी। जनता पार्टी की सरकार बन चुकी थी, तब मैं भारत आई भी थी सिर्फ माँ से मिलने। बाद में माँ बीमार हो गई तो उन्होंने मुझे बुलाया, कहा कि अब तुम्हें एक साल तक मेरे पास ही रहना है। आठ महीने बाद उनका निधन हो गया। मैंने प्रवचन करना छोड़ दिया था। प्रवचन छोड़ने की वजह ये भी थी कि मैं अपने प्रवचनों में जो बातें कहती थी उन पर खुद ही कायम नहीं रह पाती थी।
खबरों में अब तक के लिए बस इतना ही। फिर होगी आपसे मुलाकात ऐसी ही कुछ बड़ी और खास खबरों के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए द ख़बरदार न्यूज़।